प्यारे दोस्तों नमस्कार, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आपके पास सरकारी नौकरी पाने का जबरदस्त मौका है। छत्तीसगढ़ के जिला एवं सत्र न्यायाधीश कार्यालय में सहायक ग्रेड थ्री सहित विभिन्न प्रकार के पदों पर भर्ती होगी। इसके लिए योग्यता स्नातक प्लस डिप्लोमा रखा गया है। लिखित एवं कौशल परीक्षा के आधार पर चयन होगा। आगे की संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, तो संपूर्ण जानकारी के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहे। और यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नए वीडियो का अपडेट आप तक तुरंत पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज के यह वीडियो। दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश जशपुर द्वारा विज्ञापन जारी की गई है। आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि इकतीस दस दो हज़ार बाईस संध्या सायं पाँच बजे तक रखा गया है। स्पीड पोस्ट रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से आवेदन प्रेषित कर सकते हैं। साथ ही साथ आप स्वयं कार्यालय में उपस्थित होकर भी आवेदन जमा कर सकते हैं। इस प्रकार आगे देखते हैं दोस्तों, सीधी भर्ती हेतु रिक्त पदों का विवरण। आप जैसा कि देख पा रहे हैं, तीन प्रकार के पोस्ट है यहाँ, स्टेनोग्राफर हिंदी, स्टेनोटाइपिस्ट और साक्ष्य साक्ष्य लेखक सहायक ग्रेड थ्री। तो स्टेनोग्राफर के तीन पोस्ट है, उसके बाद स्टेनोटाइपिस्ट के दो पोस्ट है और सहायक ग्रेड थ्री के दस पोस्ट है। इस प्रकार से इसमें जातिवार आरक्षणवार इसमें पदों का संख्या निर्धारित की गई है। भर्ती की पात्रता की बात की जाए दोस्तों तो स्टेनोग्राफर पद के लिए वेतनमान रहेगा लेवल सात का रहेगा, अट्ठाईस हज़ार सात सौ इसका बेसिक पेमेंट रहेगा, ग्रेड पेमेंट अट्ठाईस सौ है। शैक्षणिक योग्यता तो स्नातक होना चाहिए, आरक्षित वर्ग के लिए चालीस परसेंट और अनारक्षित वर्ग के लिए पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक होना चाहिए। और छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश शीघ्र लेखन तथा मुद्र लेखन परीक्षा बोर्ड शासन द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से शीघ्र लेखन एवं मुद्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र होना चाहिए, या विश्वविद्यालय या राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से डिप्लोमा इन कंप्यूटर डीसीए प्रमाण पत्र के साथ एमएस वर्ड तथा इंटरनेट का न्यूनतम ज्ञान होना चाहिए। और आगे देखिए दोस्तों, स्टेनोटाइपिस्ट के लिए मैट्रिक्स लेवल चार का यह सैलरी रखा गया है इसके लिए। और योग्यता की बात की जाए तो स्नातक और जो ऊपर वर्णित है वही सेम है, और जो ये सभी ऊपर वर्णित वही सेम है। और आगे देखिए, इसमें अभ्यर्थी को कंप्यूटर में हिंदी टाइपिस्ट की टाइपिंग की गति पाँच हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा होनी चाहिए। और विश्वविद्यालय या राज्य सरकार केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से डिप्लोमा इन एप्लीकेशन कंप्यूटर प्रमाण पत्र एम एस वर्ड इंटरनेट का न्यूनतम कंप्यूटर ज्ञान होना चाहिए। साक्ष्य लेखक सहायक ग्रेड थ्री के लिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं वेतन मैट्रिक्स लेवल फोर का रहेगा इसके लिए भी। और शैक्षणिक योग्यता की बात की जाए तो मान्यता प्राप्त संस्था से आरक्षित आरक्षित वर्ग के लिए चालीस और अनारक्षित के लिए पैंतालीस के साथ स्नातक होना चाहिए। अभ्यर्थी को कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग की गति पाँच हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा होना चाहिए। और साथ ही साथ विश्वविद्यालय या राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से डिप्लोमा डीसीए होना चाहिए। महत्वपूर्ण यह सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी स्वयं आवेदक की होगी कि वे आवेदित पद के लिए निर्धारित अर्हता या शर्तों को पूरा करते हैं या नहीं। आयु सीमा की बात की जाए तो कोई भी उम्मीदवार जिसके विवाह के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु से पूर्व विवाह कर लिया हो नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होगा। इसमें इस प्रकार की जानकारी दी गई है और विभिन्न प्रकार के इसमें नियम एवं शर्तें हैं दोस्तों। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप स्वयं डाउनलोड करके इसको एक बार बारीकी से अवलोकन कर लेंगे। आगे देखिए दोस्तों, उम्मीदवार दिनांक एक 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 दो हज़ार बाईस को अट्ठारह वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो परंतु पैंतीस वर्ष से अधिक न हो और जो राज्य सरकार द्वारा छूट दिया जाता है वो छूट आपको मिलेगा। उस तरह आयु सीमा जैसे कि इस प्रकार से इसमें छूट का प्रावधान रखा गया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट के माध्यम से बाद में आप स्वयं अवलोकन कर लेंगे। इस प्रकार से इसमें विभिन्न प्रकार के नियम और निर्देश दिए गए हैं। आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की प्रक्रिया क्या है दोस्तों, तो आवेदन पत्र विज्ञापन के साथ संलग्न प्रारूप में ही, इसमें प्रारूप में आपको दिखा दूंगा, उसी प्रारूप में आपको इकतीस दस दो हज़ार बाईस संध्या शाम पाँच बजे तक बंद लिफाफे में जिस पर स्पष्ट रूप से आवेदित पद का नाम लिखा हो, कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश जशपुर छत्तीसगढ़ में स्पीड पोस्टर रजिस्टर पुस्तक के माध्यम से या स्वयं उपस्थित होकर के कार्यालय में जमा कर सकते हैं। इसमें और देखिए दोस्तों, उपरांत जो बोला है इकतीस दस दो हज़ार बाईस के बाद आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। आपको क्या करना है, संबंधित प्रमाण पत्र की स्वप्रमाणित प्रतियां एवं पाँच पाँच रुपये का डाक टिकट लगा हुआ एवं स्वयं का लिए पता लिखा हुआ लिफाफा, दो लिफाफा आपको संलग्न करना है। पाँच पाँच रुपये का डाक टिकट लगाना है, किसमें नया इस जो लिफाफा आप पैक करके डालोगे उसके अंदर दो लिफाफा आपको और डालना होगा। आवेदन के साथ जन्मतिथि की सत्यता के संबंध में जन्म प्रमाण पत्र अथवा पाँचवीं आठवीं दसवीं की अंकसूची आपको प्रेषित करना है। मतलब आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उन सभी को आपको प्रेषित करना है। ईमेल या फैक्स के माध्यम से प्रेषित आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। नियुक्ति हेतु चयन विधि एवं प्रक्रिया देख देख रहे हैं दोस्तों, जैसा कि नियुक्ति एवं चयन की प्रक्रिया इस प्रकार से रखा गया है। हिंदी स्टेनोग्राफर, स्टेनोटाइपिस्ट एवं सहायक लेखक, साक्ष्य लेखक, सहायक ग्रेड थ्री के पद के लिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं कौशल परीक्षा लिया जाएगा। कौशल परीक्षा सौ अंकों की होगी। उम्मीदवार को सौ शब्द, जैसे कि दोस्तों यदि आवेदन की संख्या ज़्यादा हो जाता है तो पहले सामान्य ज्ञान टेस्ट लिया जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं वस्तुनिष्ठ सामान्य ज्ञान की इस स्क्रीनिंग परीक्षा के बाद जो है कौशल परीक्षा आयोजित की जाएगी। जैसे कि इसमें कौशल परीक्षा क्या क्या रहेगा आपको पूरा अलग अलग हिंदी स्टेनोग्राफर, स्टेनोटाइपिस्ट और साक्ष्य लेखक सहायक ग्रेड थ्री के लिए कौशल परीक्षा क्या क्या लिया जाएगा इसमें बताया गया है। दस्तावेज परीक्षण तो कौशल परीक्षा में सभी वर्ग के अभ्यर्थियों को न्यूनतम तैंतीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। उसके दस्तावेज परीक्षा के लिए आपको बुलाया जाएगा, साक्षात्कार लिया जाएगा, फिर मेरिट सूची तैयार की जाएगी। इस प्रकार से इसमें जानकारी दी गई है। उसके बाद यदि आप सिलेक्शन हो जाते हैं तो आपका सैलरी प्रथम वर्ष सत्तर परसेंट के रूप में दिया जाएगा, द्वितीय वर्ष अस्सी परसेंट स्टाइपेंड के रूप में, तृतीय वर्ष नब्बे परसेंट इस प्रकार से आपको सैलरी रहेगा। चौथे वर्ष में आपको पूरा हंड्रेड परसेंट सैलरी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और जानकारी के लिए आप जो है।
इस वेबसाइट का हेल्प ले सकते हैं। इस प्रकार से इसमें जानकारी दी हुई है। दोस्तों ये आवेदन का प्रारूप है, इन्हीं प्रारूप में भर करके आपको आवेदन प्रेषित विभाग को करने हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये जैसा कि आपको इसी को प्रवेश, ये लिखित एवं लिखित परीक्षा कौशल परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र है, इसको भी आपको फिल करके आ, सेंड करना है। और वो लोग आप जो स्टिकर चिपका कर लिफाफा भेजेंगे उसी में वो लोग पैक करके आपको प्रवेश पत्र भेजेंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार के नए नए अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.